ना ही इनो, ना ही दही, ना ही सोडा। तो आज हम बनाने वाले झटकी पट सूजी का उत्तपा, मुलायम और सॉफ्ट। इसे बनाना बहुत ही आसान है दोस्तों। जो पहली बार भी बनाएगा ना वो एकदम परफेक्ट बनाएगा। सुबह की भाग दौड़ हो या शाम की छोटी मोटी भूख हो तो एकदम परफेक्ट नाश्ता है। उम्मीद करूँगी तरीका आपको बहुत ही पसंद आया होगा दोस्तों। रिजल्ट से तो मालूम हो ही चुका होगा। चलो फिर हम बातें कम करते, रेसिपी बनाना स्टार्ट करते सूजी का झटपट उत्तप्पा। तो यहाँ पर हम एक कप जितनी बारीक वाली सूजी लेंगे दोस्तों, आप देख सकते हो। यदि मोटी वाली सूजी हो तो मिक्सर के जार में इसे पीस लेना, एकदम बारीक फाइन हो ही जाता है। सूजी लेते समय बारीक वाली सूजी ले, इस बात का आपने ध्यान देना है। अब एक बाउल में हमें बारीक वाली सूजी डाल देते हैं। ये जो नाश्ता हम बना रहे हैं दोस्तों बहुत ही झटपट बनकर तैयार हो जाता है। ज़्यादा कुछ सामग्री और ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है। एक चम्मच यहाँ पे हमने डालना है बेसन का आटा। छोटा वाला चम्मच हो तो दो चम्मच डाले, बड़ा वाला तो एक चम्मच डाले। यहाँ पे मैंने भर के डाला है दोस्तों एक चम्मच। ज़्यादा थोड़ा भर के लेना है, फ्लैट ना ले चम्मच को, इस बात का ध्यान देना है इनके बेसन के आटे को। अब यहाँ पे लेंगे दो हरी मिर्च बारीक कटी हुई। यदि आप इसमें ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते होगे तो ज़्यादा भी मिर्ची कर सकते हो। यदि बच्चों के लिए बना रहे हो तो कम मिर्ची डाले दोस्तों, इसका स्वाद अच्छा लगता है ना, इसलिए मैं थोड़ी हल्की तीखी बना रही हूँ उत्तप्पा। अब यहाँ पे हमें डाल देते हैं थोड़ा सा, यहाँ पे हम डालेंगे एक चम्मच जितनी कश्मीरी मिर्ची पाउडर। ये सिर्फ यानी सिर्फ मैं कलर के लिए यूज़ कर रही हूँ, कलर अच्छा आता ना इसलिए, क्योंकि हरी मिर्च यहाँ पे डाली ना इसलिए। अब यहाँ पर जाएगा आधी चम्मच जितनी हल्दी। अब यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच धना और जीरा पाउडर। इसी के साथ हम डाल देते हैं नमक स्वाद अनुसार। देख सकते हो नमक हमने स्वाद अनुसार डाल दिया है। अब यहाँ पे डालेंगे ढेर सारा कटा हुआ धनिया और इसके साथ हम डालेंगे एक बड़ा टमाटर बारीक कटा हुआ। जितना बारीक कट करोगे उतना ये उत्तप्पा खाने में एक नंबर लगता है। अभी जैसे एक कटोरी सूजी ली थी तो एक टमाटर मैंने बड़ा कट किया हो लिया है। तो यहाँ पे दो प्याज लेने हैं, एकदम रफली हमने चॉप कर लिया है बारीक बारीक। देख सकते हो कितनी कम सामग्री से बनकर तैयार हो जाए दोस्तों, ज़्यादा कुछ सामग्री लगती नहीं, कुछ भी नहीं। अब पानी डालेंगे और इसे हमें हाथों से मिक्स कर लेना है। देख सकते हो यहाँ पे दही वगैरह सोडा वगैरह हमें यहाँ पे कुछ भी नहीं डालना है दोस्तों, कुछ भी नहीं। सिर्फ जितनी मैं आपको सामग्री बता रही हूँ उतनी सामग्री से ये उत्तपा बनकर बहुत ही अच्छा बनता है खाने में, तो एक नंबर। एक बार आप खाओगे ना तो खाते ही जाओगे। सुबह की घाई गड़बड़ हो या शाम की छोटी मोटी भूख हो तो एकदम परफेक्ट नाश्ता है। और जितनी भी मैंने यहाँ पे सामग्री डाली ना दोस्तों, ये हमारे घर में होती ही है, बाहर से ज़्यादा लाने की हमें ज़रूरत होती नहीं है। अभी आप देख सकते हो इसे अच्छी तरह से मैंने हाथों से मिक्स कर लिया है, क्योंकि सूजी पानी पीती ना इसलिए। तो इस तरीके से ये बैटर होना चाहिए। अब इसे हमें क्या करेंगे, ढक्कन लगा लेना है और इसे पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। यदि आपके पास ज़्यादा समय हो तो आधा घंटा भी रख सकते हो। अब यहाँ पे पंद्रह मिनट हो चुका है, एक बार चेक कर लेते हैं। देख सकते हो एकदम बढ़िया सा जैसे चाहिए वैसे बैटर तैयार हो चुका है। पहले कितना पतला था, अभी हल्का सा ये गाढ़ा इस तरीके से ये बैटर होना चाहिए दोस्तों। देख सकते हो एकदम बढ़िया सा अच्छी तरह से बनकर तैयार हो गया। अभी इसे दो मिनट तक हमें ऐसे ही चला लेना है। जितनी भी हमने सामग्री डाली थी एक जैसी घुल जाए सूजी के अंदर। अब इसे हमने अच्छी तरह से चला लिया है। परफेक्ट मैं आपको लेके बता रही हूँ, परफेक्ट तरीके से हो चुका है। अभी एक जगह हमने तवा गरम कर लिया। अभी उत्तपा कैसे बनाया जाता है वो बता देते हैं। गैस ऑन कर लिया है, तवा भी गरम हो चुका है। थोड़ा सा ऑयल डाल देती हूँ इस तरीके से, आधा चम्मच से थोड़ा कम। अब यहाँ पे टिश्यू पेपर ले लेती और तवे को मैं अच्छी तरह से तेल से ग्रीस कर लेते हैं। तेल में ग्रीस कर लिया तवे को। अभी यहाँ पे बैटर ले लेते हैं, इसमें हमें डाल देना है। देख सकते हो इस तरीके से हम डाल देते हैं और इसे हाथों से फैला देंगे। यदि आपको हाथों से नहीं जमा तो आप चमचे से भी कर सकते हो, पर हाथों से अच्छा लगता है ना इसलिए। तो यहाँ पे इसे जितना आपको पतला मोटा चाहिए तो आपके हिसाब से कम या ज़्यादा साइज कर सकते हो। मैं यहाँ पे ज़्यादा मोटा भी करूँगी नहीं और ज़्यादा पतला भी करूँगी, एकदम मीडियम करने वाली हूँ दोस्तों। एकदम अच्छी तरह से इसे गोल राउंड में हम कर रहे हैं। वाव। और इसे तुरंत टच नहीं करने का, थोड़े टाइम के बाद थोड़ा ड्राई होने के बाद ही हम इसे टच करके पलटी करेंगे। अब आप देख सकते हो हल्का हल्का ये ड्राई हो रहा है। अभी यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल ले लेती हूँ, इसके ऊपर हमें डाल देना है। है ना दोस्तों, कितना सिंपल सा ये नाश्ता है, ज़्यादा समय लगता नहीं, कुछ भी नहीं, और झटपट बनकर तैयार हो जाता है। मेरे घर में कभी शाम की छोटी मोटी भूख होती ना तो ये नाश्ता बनाते हैं हम। अब यहाँ पे चमचा ले लेते हैं, इसे अच्छी तरह से इस तरीके से कर लेना है। और गैस की फ्लेम हमें थोड़ी फास्ट ही रखनी है क्योंकि कुक होने में थोड़ा समय लगता है। वाह, देख सकते हो अभी इसे पलटी हमने कर लिया। अभी अच्छी तरह से इसे कुक कर लेते हैं। कच्चापन थोड़ा भी नहीं चाहिए, इस बात का ध्यान दे। एक बार और पलटी कर लेती हूँ। वाह, देख सकते हो इस तरीके से हल्का सा चटा के आना चाहिए, यानी कि हल्का कुक होना चाहिए तो समझ में आता है कि परफेक्ट कुक हो चुका है। अब मैं आपको लेके बता देती हूँ। यम्मी यम्मी यम्मी, देख सकते हो कितना बढ़िया सा नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो चुका है। तो क्यों ना और एक उत्तपा ऐसे बना लेते हैं सेम टू सेम। बनकर तैयार हो गया हमारा झटकी पट सूजी का उत्तपा। झटकी पट रिजल्ट आपके सामने, ना दही ना इनो ना सोडा, कुछ भी हमने डाला नहीं दोस्तों। आसान तरीके से मैंने बना दिया। सुबह की गड़बड़ हो या शाम की छोटी मोटी भूख हो, एकदम परफेक्ट ये नाश्ता है। बनाने में उतना आसान है, खाने में उतना ही स्वादिष्ट है। देख सकते हो यम्मी यम्मी यम्मी, मैं आपको लेके बता रही हूँ, एकदम मुलायम और हमारा उत्तपा सॉफ्ट है। उम्मीद करूँगी तरीका आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो यहाँ पर मैं आपको तोड़ के बता देती हूँ, एकदम ईजीली टूट रहा है, एकदम ईजीली, देख सकते हो एकदम ईजीली। वाह, देखते ही मुंह में पानी आ गया। तो कब ये नाश्ता आप घर पे बना रहे हो दोस्तों, तो हमें बताना है।